मस्कार दोस्तों स्वागे दे आप लोग का हिंदुस्तानी स्पेसल के एक और नए वीडियो में दोस्तों भारत को दीन रत कोशने वाली फिजा इंकर खान को अपने ही मुल्क की कंगारी देखकर अब उसको अकल आ गई है कि आखिरकार जो इमरान खाने वो कर क्या रहा है दोस्तों आपको पता हुए कि इमरान खान की लंबी चोड़ी फेकने वाली फिजा गवर खान आप उसको यह बात पता चल गया है कि भारत के साथ दुस्मनी करके जो पाकिस्तान मुल्क है वो दिवालिया हो चुका है लेकिन फिर भी इमरान खान सुधर नहीं रहा है और फिर से वही बयान ब्याजी आपको पता हुए कि इमरान खान ने कुछ दिन पहले ही एक बर फिर से बयान दिया जिसमें उसने कहा कि आगर बीजेपी गॉर्मेंट यानि कि भारत के नरेंदर मोदी जी के जो लेकिन पुरी दुनिया के लिए उसकी जवरजस्त हार होई है और इससे यही पता है कि जो पाकिस्तानी लोग है उनके मन में इमरान खान के लिए क्या जगह है और वो इमरान खान के बारे में क्या सोचते हैं और इसी वज़े से आपने देखा कि जैसे कि बहुत बड़ी यार वी इसमें सबसे बड़ा जो कारण है इमरान खान की नहिली है और मंगाई को नहीं रोक पाना था तो दोस्तों वीडियो काफी इंटरेश्टिंग ओने माली है तो वीडियो को अबीसे लाइक और हमार चैनल हिंदुस्तान स्पेसल को भी सबस्क्राइब कर लेजिए क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं आहे रोस के गालम गलोच एक दूसरे को बुरा भला कहने से महौल में एक इन तो पर डिप्रेशन पैदा होता है महौल गुटन जदा हो जाता है जहां सांस लेना भी दुश्वार हो जाता है अच्छा कर मैं महंगाई की बात करूं तो ब्लूमबर्ग के मताब़क पाकिस्तान में महंगाई की रुश्यरा है वो खिते में सबसे ज्यादा है पछले छे महीने के दोरान पाकिस्तानी ज़ुरुपेया है वो एशिया की करेंट अकाउंट को भी जिकर कर दिया जो कि बहुती खौफनाक हद तक चला गया है इस वड़ तो आपने विप्तदाई कलमात थे अगर उसमें सिर्फ मैं ये कह दो कि इस वड़ जो हमारी पॉलिसिया है वो है मैश जो है अश्राफिया की पॉलिसिया है बेसाकी के सारे हम मैशत चला रहे हैं अपने वसाहिल पर नहीं चला रहे हैं कमजोर बुनियादों पर इस्तवार कर रहे हैं लीबा पोती की मैशत है और कह सकते हैं कि मैशत के साथ कि ये बातें सिर्फ जो है ना नारो और पॉलिशी के तक रहेंगी अगर इस्टेटेजी बदली नहीं गई जिसके आसार नज़र नहीं आ रहे हैं जानाब है अच्छा डॉक्सर बेस्टेट बैंक में जो गैर मुलकी करंसी है उसकी खरीदों फरोग के हवाले से जो एक्सचे जी आपने बिल्कुल सही कहा मैं तो अगर पाकिस्तान में वाइद आदमी हूँ जिसमें कम से कम कई दर्जन दफ़े कहा है पिछले बरसों में कि ये तमाशा बंद कर रहे हैं इसलिए कि में एक फिगर आपको दे देता हूँ पाके पता चल जाए ये क्या हुआ है पिछले 2700 में 175 175 अरब डॉलर लोगों ने मार्किट से डॉलर खरीदें और मुल्की कानून के तहट बाहर चले गए 276 बिलियन डॉलर जी आज मेरे मुल्क पर जो अरजे हैं बैरुनी वो है 127 अरब डॉलर इसका मतलब ये है कि अगर हम ये कानू साधी पहले कर लेते तो और ये करते जो अभी भी रखिया है सही है कि तालीम के लिए और इराज मालजे के लिए इनों रहा हाद मकरर कर दी है उसके अलावा सवाल ये पैदा होता है कि क्यो खरीदना चाहता है कोई क्या ज़रूरत क्या है हम इसको इजाज़त क्यों दे रहे हैं मेरे खाल से तो इन दो मकासित के लावा इजाज़त होनी नहीं चाहिए अगर किसी के कोई रिक्वार्मेंट है तो पर स्टेट बैंक के पास से लगए लेकिन ये जो बॉखलाहट में किया है उसका एक सुबूत मैं आपको बता दू कि ये इत्वार के दिन जो है वो उन्होंने स्टेट बैंक कोला गया और ये सर्कुलर जो है वो इत्वार के दिन शाहिए जारी हूँ है 19 दिसम्बर को उसकी वाज़ा ये थी कि साथी अरफ से तीन अरफ डॉलर आपके आगे है आएवेफ से मामला तैया हो गए लेकिन रुटेजी से गिर रहा था कि मैई से अब तक 28 रुपया फी डॉलर का कमी हुई जो मुल्फ 60 अरफ डॉलर ये 55 अरफ डॉलर का इंपोर्ट करता है वहां तो तबाही बर्बादी आ जा रहा है हमारा करेंट अकाउंट असमान पर जा रहा है हमारे रुपय की गदर जो है बहुत ज्यादा गिर रही है और फिलाइज ऑफ कैपिटल हो रहा है तो जो चीजें उनको दिसम्बर 2020 करनी चाहिए थी वह उन्हों उस वोत कहीं जब जुलाई से नॉमबर तक की आद अरब डॉलर रहा जबके पिछले साली मुद्ध में वो चे जो था तक्रीम दस अरब डॉलर था ठीक है तो अधर दस अरब डॉलर का इजाफा साथ महीने में हो जाए हमारे जैसे मुल्क के लिए जो इसका एकमोनी का साइज बहुत कम है तो यह तो रातों की नहीं नहराम ह है यह थी इंपोर्ट्स जो है जो तेतीस अरब डॉलर की है पिछनी साथ महीने में जो वर अव दी हाइस इंडिस्ट्रियों पाकिस्तान और पिछले साल की इसी मुद्ध से चौदा अरब डॉलर इजाफा हो गया जारी हिसाबात तक हस्ता है जिसका आपने पिकिया युला पाराचार मौजूद है मेरे ख्याल से तो हमें अबंदी लगानी चाहिए एना स्टेट बैंक और ना जो है अबारे जो एदारे हैं वो और बैंक ऐसा भार बेजने की उनको इजाज़त नहीं होनी चाहिए किसी भी काम के लिए सिवाए तालीम के लिए और सहत के लिए यह म लईशत हैं यह खता होनी चाहिए वजना बहुत प्रॉब्लेम्स पाकिस्तान बेजाए निए पिछले चे मीने के दोरान पाकिस्तानी जो रुपे है वो एशिया की तेरा टरंसिस में सबसे ज्यादा बदहाल रहा है तो आपकी नज़र में इसकी जो वज़ा है रहा हम की न जब यह आप आये थे अगले 6 मेरे के अंदर हो जाता है तीन साल के पाद होता है पिछली हकूमत के इसके तालुक नहीं है मैं आप तो साबित कर सकता हूं कि हुआ यह था कि मार्स से जून 2020 जब कोरोना फैला तो हकूमत की लोट्री निकलाई है उन्होंने यह कहा हम कहते हैं जी आपकी शराइत हमारे लिए बहुत मुश्किल है हम इसको सस्पेंड कर देते हैं और उसके बाद 20 महीं में तक आइमेफ के प्रवाम को सस्पेंड रखा गया एक हिकमत अमली के तहट तो कि आइमेफ यह कहता है कि आप शरह सूब में कमी नहीं कर सकते अगर आ अब ही जो मांटा ते हुए तो इस्टेट बैंक ने तीन महीने में 275 बेसे स्पिट बढ़ा दिये